पे अलग अलग बोली बोली जाती है। दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि किसी एक बोली के क्षेत्र में रहने वाले दो लोग उस बोली का प्रयोग कर सकते हैं, उसे समझ सकते हैं, फिर भले ही दोनों लोगों की उपबोलियाँ अलग अलग हो। अब आता है मातृभाषा। पांचवा है आपका मातृभाषा। वैसे तो मातृभाषा का अर्थ होता है माता की भाषा, अर्थात बच्चा अपनी माता का अनुकरण करके जिस भाषा को सीखता है उसे मातृभाषा कहते हैं। परंतु आज इसे मातृभाषा का संकुचित अर्थ माना जाता है। व्यापक अर्थ में उसे मातृभाषा वो भाषा होती है जिसमें उस क्षेत्र में रहने वाले लोग अपने भाव, विचारों आदि का आदान प्रदान करते हैं। जिस तरह से यदि कोई पंजाबी भाषी परिवार गुजरात में बस जाता है, तब उस परिवार में जन्म लेने वाले परिवार में प्रयुक्त होने वाली पंजाबी भाषा को उसकी मातृभाषा कहा जा सकता है, परंतु सच्चे अर्थों में गुजराती ही उसकी मातृभाषा कहलाएगी। अब तीस आपका छठा आता है संपर्क भाषा। संपर्क भाषा। संपर्क भाषा में आपका संपर्क भाषा होती है दो भिन्न भाषा भाषी लोगों के मध्य विचार विनिमय के लिए जिस अन्य भाषा का प्रयोग होता है उसे संपर्क भाषा कहते हैं। जब ऐसे अवसर पर यह तीसरी भाषा ही दोनों भिन्न भाषी लोगों के बीच संपर्क स्थापित करती है। जिस तरह से उदाहरण के लिए तमिल भाषी व्यक्ति जो हिंदी भाषा से अपरिचित है और हिंदी भाषी व्यक्ति जो तमिल भाषा से अपरिचित है के बीच यदि अंग्रेजी भाषा के माध्यम से विचारों का आदान प्रदान होता है, तब ऐसी स्थिति में अंग्रेजी भाषा को संपर्क भाषा कहा जा सकता है, कहा जाएगा। अब सातवां है आपका राष्ट्रभाषा। पूरे राष्ट्र में जब एक ही भाषा का प्रयोग व प्रचलन होता है तब उसे राष्ट्रभाषा कहते हैं। ऐसे राष्ट्र में प्राय सभी सरकारी कामकाज भी राष्ट्रभाषा में ही होते हैं। जिस तरह से उदाहरण में जर्मनी, फ्रांस आदि देशों में जर्मन भाषा, फ्रेंच भाषा ही राष्ट्रभाषा है और वही मातृभाषा भी है।
अब आपका आता है राजभाषा। रा, आठवां है आपका राजभाषा। राजभाषा से तात्पर्य उस भाषा से है जिसमें उस राष्ट्र अथवा राज्य का सरकारी कामकाज होता है। इसमें राजभाषा में के बारे में डॉक्टर द्वारिका प्रसाद सक्सेना ने राजभाषा की परिभाषा इस प्रकार दी है, जो भाषा किसी राज्य में सरकारी कार्यों में सर्वाधिक प्रयुक्त होती है, उसे राजभाषा कहते हैं। राजभाषा में केंद्रीय व प्रांतीय सरकारें अपना पत्र व्यवहार करती हैं। सरकारी आदेश एवं आज्ञा इसी भाषा में मुद्रित होती हैं और केंद्र व प्रदेशों के मध्य संपर्क स्थापित करने का कार्य भी इसी राजभाषा के द्वारा होता है, उसे राजभाषा कहते हैं। अब आपका आता है माध्यम भाषा। माध्यम भाषा क्या ज्ञान, शिक्षा आदि के क्षेत्र में विचारों, अनुभव आदि के आदान प्रदान के लिए जिस भाषा का प्रयोग होता है उसे माध्यम भाषा कहते हैं। जिन देशों में राष्ट्रभाषा को स्वीकार किया गया है वह उन देशों में राष्ट्रभाषा ही राजभाषा और माध्यम भाषा के रूप में प्रचलित है। अब आता है आपका मानक भाषा। मानक भाषा के बारे में डॉक्टर भोलाराम तिवारी ने कहा है कि मानक भाषा किसी भाषा के उस रूप को कहते हैं जो उस भाषा के पूरे क्षेत्र में शुद्ध माना जाता है तथा जिसे उस प्रदेश का शिक्षित भी और श्रेष्ठ समाज अपनी भाषा का आदर्श रूप मानता है। और प्राय सभी औपचारिक परिस्थितियों में लेखन, प्रशासन और शिक्षा के माध्यम के रूप में आ, उसी का प्रयोग करने का यत्न करता है, उसे मानक भाषा कहते हैं। इसके अतिरिक्त भाषा के कुछ अन्य रूप भी देखने को मिलते हैं, जैसे संचार भाषा। संचार भाषा भी एक भाषा है जिसमें हम रेडियो, टेलीविज़न आदि जनसंचार माध्यम में प्रयुक्त होने वाली भाषा। उसके बाद विशिष्ट भाषा। विशिष्ट भाषा में व्यवसाय या कार्यों विशेष में प्रयुक्त होने वाली भाषा। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय भाषा, जिसमें से विश्व के अनेक देशों के बीच संबंधों में प्रयुक्त होने वाली भाषा आदि सभी इस भाषा में आते हैं।